दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं CRICKET India और डेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज तारीख हो चुकी है ग्यारह मई दो हज़ार इक्कीस और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों के बारे में, जहां पर एक तरफ I P L दो हज़ार इक्कीस की स्टार्टिंग डेट को लेकर बी सी सी आई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अपडेट यहां पर निकल कर आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत और श्रीलंका के बीच होने वाली सीरीज को लेकर भी बी सी सी आई की तरफ से एक बहुत ही बड़ी खबर यहां पर निकल कर आ रही है और उसके अलावा भी यहां पर क्रिकेट से जुड़ी हुई काफी सारी बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है और इस वीडियो में हम इन सभी खबरों के बारे में वन बाय वन पूरी तरह से विस्तार से खुलकर बातचीत करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट जगत से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से CRICKET India को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि यदि आप सभी लोग क्रिकेट से जुड़े सभी अपडेट्स और साथ ही साथ सभी मैचों की फैंटेसी टीम जानना चाहते हैं तो आप अभी हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। जी आप टेलीग्राम पर जाकर CRICKET India जीरो सर्च कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपको क्रिकेट से जुड़ा हर एक अपडेट पूरे इंटरनेट पर सबसे पहले देखने को मिलता है। तो चलिए बिना समय गवाए अब हम बात करते हैं दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों की। तो पहली और सबसे बड़ी खबर यहां पर निकल कर आ रही है भारतीय टीम के श्रीलंका दौरे को लेकर। जी हां, जुलाई के महीने में भारत की टीम श्रीलंका के दौरे पर जाने वाली है। अभी तक जो रिपोर्ट थी उसके हिसाब से ऐसा बताया गया था कि भाई आठ मैचों की सीरीज होगी, जिस दौरान पांच टी ट्वेंटी और तीन वनडे मैचों की सीरीज होने वाली। लेकिन भाई अब यहां पर कार्यक्रम एक बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। जी हां, कल यहां पर आधिकारिक तौर पर ऐसी रिपोर्ट निकल कर आ चुकी है भाई यह जो सीरीज होने वाली है यह केवल छह मैचों की होने वाली है, जिस दौरान तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैच हमें भारत और श्रीलंका के बीच श्रीलंका में देखने को मिलने वाले। और भाई साथ ही साथ यहां पर इस सीरीज में हमें काफी सारे चेंजेस भी देखने को मिलेंगे। एक बिल्कुल नई भारतीय टीम यहां पर इस सीरीज के लिए जाने वाली है। साथ ही साथ भाई जो डेट्स की हम बात करते हैं तो जो रिपोर्ट्स निकल कर आ रही है उसके हिसाब से ऐसा बताया जा रहा है कि भाई सेकंड वीक ऑफ जुलाई में इस टूर्नामेंट की शुरुआत होने वाली है और भाई जुलाई के एंड तक यह सीरीज चलने वाली है। छह मैचों की जबरदस्त सीरीज होगी, काफी रोमांचक मैच होने वाले हैं। टीम इंडिया यहां पर पूरी तरह से बदली हुई नजर आने वाली है और जल्दी यहां पर इस सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान भी हो जाएगा। जैसे यहां पर स्कोर्स अनाउंस होंगे तो सबसे पहले अपडेट आपको अपने यूट्यूब चैनल CRICKET India पर ही देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो यह खबर निकल कर आ रही है I P L दो हज़ार इक्कीस को लेकर। जी हां, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के चलते I P L दो हज़ार इक्कीस को बीच में यहां पर रोक दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया है।
जिसके बाद सभी लोगों के जहन में सबसे बड़ा सवाल कि आखिर किस तारीख से कौन से महीने में कौन सी कंट्री में वीवो I P L दो हज़ार इक्कीस की शुरुआत होने वाली। तो इसके ऊपर बी सी सी आई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली कल यहां पर मीडिया के सामने आए थे, जहां पर उन्होंने काफी सारे बड़े बड़े रिवील किए। जहां उन्होंने आधिकारिक तौर पर ऐसा बताया कि भैया अब यहां पर मतलब जो आईपीएल के बचे हुए मैच उनको भारत में होस्ट करना बी सी सी आई के लिए बहुत ही बड़ी दिक्कत यहां पर होने वाली है। यानी भैया बी सी सी आई यही प्लान कर रहा है कि कहीं बाहर ही यहां पर आईपीएल के बचे हुए मैचों को पूरा किया जाए। फिलहाल विंडो की तलाश है, लेकिन जो विंडो अवेलेबल दिखाई दे रही है वो यही है कि भाई लेट सितंबर में हमें I P L दो हज़ार इक्कीस के सभी मैच, मतलब जो बचे हुए मैच अभी तक इकतीस मैच बचे हुए हैं, वो सभी मैच इंग्लैंड में देखने को मिल सकते हैं। जी आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि भारतीय टीम अब जब यहां पर इंग्लैंड के दौरे पर जाएगी तो टीम के साथ साथ यहां पर बी सी सी आई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली भी वहां पर जाएंगे, वहां पर जाकर मुआयना करेंगे। मुआयना करने के बाद आईपीएल पर वहां पर हमें कुछ बड़ा डिसीजन देखने को मिल सकता है। इस पूरी सिचुएशन के रिगार्डिंग जैसे ही कोई यहां पर अपडेट आता है तो वह अपडेट आपको सबसे पहले अपने यूट्यूब चैनल Cricket India पर ही देखने को मिलने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो यह खबर निकल कर आ रही है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को लेकर। जी हां, सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने कोविड नाइनटीन पेंडेमिक को ध्यान में रखते हुए एक बहुत ही बड़ा डिसीजन यहां पर लिया है। जी हां, आप सभी को पता है कि भाई सभी फ्रेंचाइजियों ने फिलहाल भारत में कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए डोनेशंस दे रही है, करोड़ों रुपए की डोनेशंस हुई है। तो ऐसे में यहां पर सनराइजर्स हैदराबाद की जो फ्रेंचाइजी है उन्होंने भी एक बहुत ही बड़ा कदम यहां पर उठाया है। जी हां, तीस करोड़ रुपए की एक बहुत ही बड़ी अमाउंट यहां पर उन्होंने डोनेशन में दी है, जिसका इस्तेमाल यहां पर कोविड नाइनटीन पेंडेमिक से लड़ने के लिए भारत में किया जाएगा। साथ ही साथ भाई ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की सप्लाई करने के लिए, ऑक्सीजन की पूर्ति करने के लिए इस पूरे फंड्स का यहां पर इस्तेमाल किया जाएगा। ये पूरा का पूरा फंड यहां पर सनराइजर्स हैदराबाद ने आधिकारिक तौर पर कल अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पर बताते हुए यहां पर भारत को डोनेट कर दिया है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो यह खबर निकल कर आ रही है भारत और श्रीलंका के बीच होने वाली ही सीरीज को लेकर। जी हां, मैंने आप सभी को बताया कि भाई जुलाई में सीरीज होगी, लेकिन इसको लेकर एक बहुत ही बड़ा अपडेट है। अपडेट भी यही है कि भाई मैंने आप सभी को बताया कि एक बिल्कुल नई टीम का यहां पर ऐलान किया जाएगा। बिल्कुल नई टीम यहां पर श्रीलंका के खिलाफ खेलने के लिए उतरने वाली है। जी हां, जो खिलाड़ी यहां पर इंग्लैंड के टूर पर जाने वाले हैं उन खिलाड़ियों में से किसी भी खिलाड़ी को यहां पर इस सीरीज के लिए टीम में शामिल नहीं किया जाएगा। यानी भाई बिल्कुल यूनिक यहां पर टीम होने वाली है। कैप्टन की हम यहां पर बात करते हैं तो फिलहाल जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स निकल कर आ रही है उसके हिसाब से ऐसा बताया जा रहा है कि भाई शिखर Dhawan को यहां पर श्रीलंका दौरे के लिए टीम इंडिया का कप्तान बनाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों इस पूरे सिनेरियो के ऊपर आपके क्या ओपिनियंस है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो यह खबर निकल कर आ रही है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल महामुकाबले को लेकर। जी हां, अठारह जून से बाईस जून के बीच इंडिया और न्यूजीलैंड डब्ल्यू टी सी final में आमने सामने साउथहैम्पटन के मैदान पर होने वाले हैं। लेकिन भाई यहां पर इस मैच के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है। अपडेट कुछ ऐसा है कि भाई यहां पर जो ये मतलब मैच होने वाला है, इस मैच के लिए दो तारीख को, जी हां दो जून को भारत की टीम भारत से इंग्लैंड के लिए रवाना होगी। वहां पर जाने के बाद क्वारंटीन में रहेगी, जो मतलब पूरा सिनेरियो रहने वाला है, जो यहां पर पूरी टी एंड सी रहने वाली है उनको फॉलो करेगी। और भाई उसके बाद यहां पर वहां पर जाने के बाद इंट्रा स्क्वाड मैच भी खेलने वाले और उसके बाद यहां पर भाई हमें अठारह जून से बाईस जून के बीच आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल महामुकाबला इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच दिखाई देने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो यह खबर निकल कर आ रही है I C C T twenty World Cup दो हज़ार इक्कीस को लेकर। जी हां, आप सभी को पता है कि भाई कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के चलते पिछले साल का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था उसको भी कैंसिल कर दिया गया था, पोस्टपोन कर दिया गया था। लेकिन भाई अब यहां पर खतरे की घंटी इस साल वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पर भी दिखाई दे रही है। जी आप सभी को पता है कि बी सी सी आई के पास इसके होस्टिंग राइट्स है और भारत में कोविड नाइनटीन के केसेस लगातार काफी ज्यादा स्पीड से बढ़ते जा रहे हैं, जिसके चलते इन हालातों में यहां पर भारत में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नहीं हो सकता है। और भाई कुछ सोर्सेज के हवाले से ऐसी भी रिपोर्ट्स यहां पर निकल कर आ रही है कि I C C T twenty World Cup दो हज़ार इक्कीस को आईसीसी दो साल के लिए पोस्टपोन कर सकती है। अब ये पोस्टपोन होगा या फिर नहीं, इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, केवल सोर्सेज के हवाले से यहां पर रिपोर्ट निकल कर आ रही है। तो दोस्तों ये आज ग्यारह मई दो हज़ार इक्कीस की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरें। इन सभी खबरों के ऊपर आपके क्या ओपिनियंस हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की इस वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी सब्सक्राइब कीजिए cricket India. Thanks for watching.